नमस्कार आप देख रहे हैं हम टीविलाइब आपके साथ मैं हूँ एल दिविदी आईए देश दुनिया की ख़बरों की सुरुआत करते हैं भारत में 70% आवादी क्रस छेतर में जुड़ी ग्रामीड इलाथी है भारत क्रस प्रधान देश है इसके अलावा स्वास्थ सिच्छा आय और सार्जनिक सेवाओं और परिसंपतियों की उपलब्दता में भारी अंतर होता है इसलिए उन्नत भारत अभियान को इस समझ से सुर उचित तकनीक का उपियोग करके इस्थानिये समधायों के विकास चुनोतियों का समाधान करने के लिए उच्छ सिच्छा के प्रमुक संस्थानों को सामिल करके एक समाबेसी भारत की बास्तुकला का निर्मान करना है उन्नत भात अभियान के तहत पैसेवर संस्थान गामो में दिक्कतों और विकास की जरूर्तों को पहचानेंगे गामों के विकास में तेजी लाने के लिए आर्थिक रूप से बैवारि समाधान विक्षित किये जाएंगे यह मिसन तक्नीकी समुदायों को तक्नीकी रूप से और इस्थानिये रूप से बैवारिक विकास समाधान में ससक्ति करण करेगा जो स्वयम निर्भरता को बढ़ावा देगा नमस्कार उन्नत भारत अभियान में आप सभी का अर्चना विदर्वकन्या सौगत करती हैं उन्नत भारत अभियान एक ऐसी परिकल्पना है जो उन्नत भारत स्वच्च भारत सुंदर भारत स्वस्त भारत स्वावलिम्भी भारत स्वाविमानी भारत का निर्मान करने का प्रय कर रही है वो भी जो युवां है योगों की कल्पना विकसीद करके उनके विचारधारों को कि स्तानिक समस्चाओं को के साथ में जोड़के उनको विद्ध्यमी बनाने की ये कल्पना है उन्नत भारत अभियान इसमें नई संस्ता और नई टेक्नलाजी डेवलप करने के लिए आयए टी जैसे नाइटी और सारे विश्व विद्याले साथ मिलके एक धर्ति पर एक मंच पर आके काम कर रहे हैं ये विचारधारा है सनमानिय मोदी जी की जो कहते हैं माननिय प्रदान मंत्री जी कहते हैं कि हमारा भारत में बस्ता है और अगर भारत गाव में बस्ता है तो भारत की आत्मा कुरुषी में बस्ती है तो चलो गाव की और ये गाव की और जाने के लिए गाव को हमें एक उद्दे में बनाना पड़ेगा और सभी को ये बना बताना पड़ेगा कि हमारी अंतरात्मा को और आत्मा को हम साथ में ले पाएंगे जहां कुरुशी विकास, ग्राम विकास से ही हमारा राष्टर विकास होगा और जो हमारे दिन देयाल जी उपाद्या है, उनका सपना था अंतियो दोई से ही ग्रामो दोई होगा और ग्रामो दोई से ही राष्टर दोई होगा ये परिकालपना को साकार करने के लिए आओ हम सभी मिलके ये उन्नत भारत अभियान साकार करने का प्रयास करते हैं संपना तलाते हैं धन्यवाद हम टीवी लाइब के लिए धननजे साकारकर की रिपोर्ट